TRIBIVET injection Intas pharmaceutics limited company के द्वारा निर्मित है। TRIBIVET INJECTION में मौजूद विटामिन बी वन, बी सिक्स और बी ट्वेल्व है। Vetcare के वीडियो में आप सभी का स्वागत है। TRIBIVET INJECTION के बारे में जानने से पहले इसमें मौजूद विटामिन पशु के शरीर में क्या कार्य करता है, इसके बारे में जानना ज़रूरी है। TRIBIVET INJECTION में विटामिन बी वन, बी सिक्स और बी ट्वेल्व पाया जाता है। विटामिन बी वन जिसे थायमिन के नाम से भी जाना जाता है, ये विटामिन की कमी से पशु के शरीर में भूख की कमी हो जाती है और वृद्धि कम होने लगती है। विटामिन बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन विटामिन भी कहते हैं और विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहते हैं। इन दोनों विटामिन की कमी से पशु के शरीर में यानी कि आरबीसी में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है। पशु के शरीर में इन विटामिन की कमी से वैसे तो कई सारे रोग हो जाते हैं, जैसे कि पशु कमज़ोर हो जाता है, पशु में लकवा आ जाता है, पशु की वृद्धि रुक जाती है, पशु खाना कम खाने लग जाता है, इसके साथ में ही जुगाली कम करने लग जाता है। इनकी कमी से कई प्रकार की बीमारियां हो जाती है पशु के शरीर में। TRIBIVET INJECTION पशु के शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण इंजेक्शन है। पशु के शरीर में TRIBIVET INJECTION का कौन-कौन सी बीमारियों में उपयोग में किया जा सकता है? पशु में होने वाली बीमारियां जैसे कि मेटाबॉलिक डिजीज़, जैसे कि milk fever, ketosis, cowner downer syndromes, pica. इसके साथ में ही अन्य बीमारियां जैसे कि बैक्टीरियल जो भी डिजीज़ हो जाती है, वायरल डिजीज़ हो जाती है, बीमारियां हो जाती है, जिसमें पशु को सपोर्टरी थेरेपी के रूप में दिया जाता है। इसके साथ में ही पशु में जैसे कि पेट से संबंधित जो भी बीमारियां होती है, जैसे कि कब्ज, डायरिया, पेचिश, खूनी दस्त हो जाते हैं, तो पशु को TRIBIVET INJECTION भी दिया जाता है साथ में अन्य मेडिसिन के साथ में। TRIBIVET INJECTION पशु के शरीर में जाकर पशु को एनर्जी देता है, यानी कि जो विटामिन की कमी होती है उसकी पूर्ति करता है। इसके साथ में ही जो पशु कमज़ोर होता है तो उसको एनर्जी बूस्ट करता है। इस इंजेक्शन की डोज की बात करें तो डोज कितनी मात्रा में दी जा सकती है, तो लार्ज जो एनिमल्स होते हैं जैसे कि गाय और भैंस, इनको आप 15 से 20 एम एल तक दे सकते हो। इसके साथ में जो स्मॉल एनिमल्स होते हैं, भेड़ बकरी, भेड़ बकरियों को 3 से 5 एम एल दे सकते हैं।
इसकी रूट की बात करें, कौन से रूट से ये इंजेक्शन दिया जाता है पशु को, तो ये इंट्रामस्कुलर रूट से भी दिया जाता है और इंट्रावीनस रूट से भी दिया जाता है। दोनों रूटों से इस इंजेक्शन को लगाया जा सकता है और इस इंजेक्शन का सबसे ज़्यादा काफ़ी असर देखने को मिलता है। इंट्रावीनस अगर आप इंजेक्शन को लगाते हैं तो इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। इस इंजेक्शन की मार्केट में जो वाइल मिलती है वह थर्टी एम एल और हंड्रेड एम एल की मिलती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर करिए। Thank you, धन्यवाद।